अब हम आगे बढ़ाते हैं इस टॉपिक को, that is redemption of debentures पर आते हैं। हाँ जी, तो पॉइंट नंबर देख लेंगे, पॉइंट नंबर एक बार ना ऊपर से ही कंटिन्यू कर लेते हैं। पॉइंट नंबर हमने क्या लिखा था, पॉइंट नंबर 2 तक लिख लिया था, तो पॉइंट नंबर 3 पे आ जाओ। पॉइंट नंबर 3 देखो जी, redemption of debentures. अब पहले मैं आपको ये बताऊं कि भैया रिडेम्पशन किस तरीके से होती है, क्या क्या उसके एंट्रीज होती है, क्या क्या उसके मेथड्स होते हैं, वो सब करने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, that is requirements of DRR and DRI, requirements of debenture redemption reserve and debenture redemption reserve investment, DRR and DRI. ये आप लोगों ने पहले भी कभी सुनी होगी कि सर डिबेंचर्स रिडीम जब भी होते हैं तो कंपनी को DRR क्रिएट करके चलना पड़ता है, मतलब whenever the company issues the debenture तो company have to create the DRR. Sir ये DRR क्यों बनाया जाता है, डिबेंचर Redemption रिजर्व क्यों बनाया जाता है? DRR is created to protect the interest of the debenture holders, कि भैया डिबेंचर होल्डर्स की सेफ्टी के लिए, डिबेंचर होल्डर्स की सेफ्टी के लिए, उनकी सिक्योरिटी के लिए क्या बनाया जाता है जी, DRR बनाया जाता है। मतलब कंपनी अपने प्रॉफिट्स का कुछ हिस्सा एक रिजर्व में ट्रांसफर कर देती है, that is known as debenture redemption reserve, जिसको यूटिलाइज किया जाता है towards the redemption of debentures. मतलब कल को फ्यूचर में अगर कोई ऐसी दिक्कत आ गई कि कंपनी की हालत होगी बहुत ज्यादा खराब, कंपनी हो रही है वाइंड अप, कंपनी हो रही है लिक्विडेट, तो डिबेंचर होल्डर्स को कुछ पेमेंट कर दी जाए, इसलिए कंपनी को DRR क्रिएट करके चलना पड़ता है। रिक्वायरमेंट होती है कंपनी लॉ की, कंपनी लॉ के provisions हैं तो वो हम लिखते हैं। तो देखो जी, requirement to create DRR oblique DRI, DRR और DRI। देखो जी, अगर इसकी मैं लीगल provisions की बात करूं तो इसके बारे में कहां लिखा हुआ है, तो लिखा हुआ है जी section 71 of the companies act 2013 plus साथ साथ आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, साथ साथ आपको रूल पढ़ना है, rule number 18 sub rule 7, rule 18 sub rule 7 of companies. शायद आपको पता होगी कंपनीज एक्ट में सेक्शन को सपोर्ट करते हुए, देखो सेक्शन में चीजें कम लिखी हुई हैं, सेक्शन को सपोर्ट करने के लिए कंपनी लॉ में रूल्स दे रखे हैं कई सारे, तो रूल्स को हमें साथ साथ हर चीज में पढ़ के चलना पड़ता है। तो rule 18 sub rule 7 of companies share capital and debenture rules, sorry amended rules, amended rules 2019। देखो सर मजे की बात क्या है कि ये जो रूल्स, जो ये हमारा था रूल अठारह सात, रूल अठारह सात ये अमेंड हो गया। पहले 2014 में रिक्वायरमेंट कुछ और थी, 25% की रिक्वायरमेंट थी, लेकिन 2019 से यहां पर आ गई अमेंडमेंट। अब जो रिक्वायरमेंट रह गई है वो हो गई है कम, 10% की रिक्वायरमेंट हो गई है। अभी उसको मैं ऊपर आता हूं। और सेक्शन कौन सा है जी, 71। DRR की फुल फॉर्म क्या है जी? DRR की अगर मैं फुल फॉर्म की बात करूं तो DRR, DRR की फुल फॉर्म है debenture redemption reserve. DRR is equal to debenture redemption reserve. DRR को हम क्या क्या बोल सकते हैं? DRR के और भी नाम होते हैं। DRR को आप सिंकिंग फंड भी बोल सकते हो, सिंकिंग फंड भी बोल सकते हो, और आप DRR को डिबेंचर Redemption फंड भी बोल सकते हो, डीआरएफ भी बोल सकते हो। ठीक है, तो एग्जाम में अगर सिंकिंग फंड लिखा हो, डीआरएफ लिखा हो, DRR लिखा हो तो बात एक ही है। DRI, DRI को क्या बोलते हैं सर आप? <clears throat> DRI लिख दो या फिर डीआरआरआई भी लिख सकते हो। तो debenture redemption reserve investment, debenture redemption reserve investment, DRRI लिख दो। इस, एक काम करो, क्योंकि यहाँ मैंने फुल फॉर्म DRRI की लिख दी, तो DRRI, DRRI के और क्या क्या नाम है सर? इसको DRI भी बोला जाता है, इसको सिंकिंग फंड इन्वेस्टमेंट एसएफआई भी बोला जाता है, इसको डीआरएफआई भी बोला जाता है, debenture redemption fund investment, sinking fund investment. क्या बताया मैंने? सेक्शन 71 प्लस रूल 18(7 of the company share capital and debentures amended rule 2019, amendment आ गया है। अब मैं आपको ना थोड़ा सा प्रैक्टिकल लेके चलता हूं, आपको एमसीए की वेबसाइट दिखाता हूं कि थोड़ा आपको नॉलेज होनी चाहिए कि सर कंपनी लॉ कहां से मिलेगा, ये हमें रूल और सेक्शन वगैरह पढ़ने हो तो बेयर एक्ट, बेयर एक्ट कहां पर मिलेगा। तो आइए जी मैं आपको लेके चलता हूं, अब साथ साथ आप देखते चले आना। ये आपके कंपनी लॉ में बहुत काम आएंगी ये चीजें। कंपनी लॉ जब पढ़ रहे होंगे तब आपको बहुत काम आएंगे, क्योंकि पता होना चाहिए सर हम जो कंपनीज एक्ट पढ़ते हैं ये कंपनीज एक्ट कहां पर मिलेगा। अगर हमें बेयर एक्ट स्टडी करना है, रूल स्टडी करना है, इतने सारे रूल्स है, रूल स्टडी करना है तो कहां पर मिलेंगे, तो वो मैं आपको दिखाता हूं। देखो जी, एक वेबसाइट होती है एमसीए के नाम की, mca.gov.in।
ये इसकी वेबसाइट है, ये देखो हमारे मोदी जी आ गए। Proceed to MCA, about MCA, यहाँ पर देखो ऊपर वाले टैब में देखो एक्ट्स एंड रूल्स दे रखे हैं। एक्ट्स एंड रूल्स में अगर आप जाओगे तो कंपनीज एक्ट लिखा है, देखो इसमें कई सारे एक्ट आते हैं, कंपनीज एक्ट आ गया, एलएलपी एक्ट भी मिल जाएगा आपको, यहाँ पर IBC, insolvency bankruptcy code, competition act, partnership act, chartered accountants act, CWA act, CS act, society registration act, company donation to tribunals, national fund act, accounting standards, other circulars वगैरह सब मिल जाएंगे। हमें देखना है कंपनीज एक्ट, क्योंकि सारी की सारी चीजें कहां से गवर्न होती है जी, एमसीए से गवर्न होती है। तो ये आ गए हम कंपनीज एक्ट में, तो हम देख रहे थे जी कंपनीज एक्ट 2000, ये 1956, हाँ ये रहा, ये रूल्स आ गए। अगर मैं कंपनी एक्ट दिखाऊं आपको तो कंपनीज एक्ट का मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ, सेक्शन वाइज निकाल लेता हूँ। एक मिनट, सेलेक्ट करने का दे रखा है कुछ, ये नहीं दे रखा, सेक्शन वाइज सेक्शन नंबर डाल देता हूँ 71, गो। कुछ ना मेरे को लग रहा है साइट अभी ठीक से काम नहीं कर रही। 71, एक मिनट, पीडीएफ यहाँ से देख लेते हैं, यहाँ मिल जाएगा वैसे तो। अब देखना पड़ेगा ये पूरा दे रखा है यहाँ पर या नहीं, क्योंकि अमेंडमेंट्स आती रहती हैं। हाँ ये आई थिंक ये पूरा ही होगा। तो देखो हम देख रहे थे 71, देखो 71 किसका है सेक्शन, 71 सेक्शन किसका है, दिख रहा होगा आपको किसका दे रखा है, ये देखो जी 71 किसका दे रखा है, 71 दे रखा है डिबेंचर्स का सेक्शन, ठीक है। अब इसकी डिटेल में जाते हैं, कंट्रोल एफ करके फाइंड कर ले डिबेंचर्स, शेयर कैपिटल 43 मिल ही जाएगा, ये रहा 71। देखो 71 में क्या लिखा हुआ है, 71 में आपके DRR वाला पॉइंट दिखाता हूँ, 71 का DRR का पॉइंट, इसमें ना ये सारा डिबेंचर्स के ऊपर सेक्शन है, तो आप कंपनी लॉ में इसको पूरा पढ़ोगे ही।
ये देखो सब सेक्शन 4, ये वाला सेक्शन देखो जी, ये वाला पॉइंट देखो क्या लिखा है। वो कह रहा है where debentures are issued by a company under this section the company shall create a DRR account on DRR, uh, debenture redemption reserve account out of profits of the company available for the payment of dividend and the amount credited to such account shall not be utilized by the company except for the redemption of debentures. वो कह रहा है DRR कंपनी को बनाना पड़ेगा। अब कितना DRR बनाना है वो हमारे रूल्स में लिखा गया है, उसके लिए हम रूल्स बनाते हैं। रूल 18(7, यहां पर रूल्स आएंगे, ये देखो रूल्स 2019 में अमेंडेड हुए थे। पहले मैं आपको ओरिजिनल रूल्स पर लेकर चलता हूं, 2014 के जो ओरिजिनल रूल्स थे ना वो दिखाता हूं। 2014 कंपनीज, देखो ना रूल्स के कई सारे नाम होते हैं, तो हम देख रहे हैं company share capital and debentures rules, companies share capital debenture, थोड़ा सा ना ढूंढना पड़ता है यहाँ पर। डिविडेंड हो गया, मैनेजमेंट हो गया, चार्जेस हो गया, ये रहा share capital and debentures rule. अब इसका रूल 18(7 पढ़ते हैं, पहले हिंदी में दे रखा होता है फिर इंग्लिश में भी होता है। ये देखो रूल 16 आ गया, ये रूल 18(7 देख रहे थे ना, 17 आ गया रूल बायबैक का। रूल 18 डिबेंचर्स के ऊपर, इसका सब रूल 7, सब रूल 7 देखो ये सारा का सारा रूल क्या है, ये सारा का सारा रूल है आपका किसके ऊपर, ये सारा का सारा सब रूल 7 है आपका DRR के ऊपर। देखो अगर आपको दिख रहा हो तो यहां पर देखो, ये देखो जी, यहां पर आपको कितनी वो दे रखी है आपको 25%। देखो जी ये आपको कितना दे रखा है, 25% दे रखा है, लेकिन now this limit has been revised. अब ये लिमिट हो गया सर रिवाइज्ड, और रिवाइज्ड होके वो कितनी हो गई, 10% हो गई है। वो मैं आपको दिखाता हूं अमेंडेड रूल्स में। ऊपर जाओगे आप 2019 में अमेंडमेंट आई थी, company share capital and debenture rules, ये देखो जी, share capital in debenture rule, ये देखो कहां पर अमेंडमेंट करी है उसने, ये देखो जी अठारह सात, वो कह रहा है in the principal rules in rule 18 for sub rule 7 the following sub rule shall be substituted. वो कह रहा है सारा का सारा सब रूल चेंज हो गया है और अब कितनी रिक्वायरमेंट है, अब आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो होगी आपकी टेन परसेंट की। दिखाता हूं आपको रेट टेन परसेंट वाला भी, टेन परसेंट का रेट मिल जाएगा अभी यहाँ पर, इसका टेन परसेंट का पॉइंट था ना, ये देखो शैल बी टेन परसेंट, क्या लिखा है जी, देखो ये आपको दिख गया पॉइंट, ये देखो क्या लिखा है यहाँ पर, आपको दिख रहा हो तो shall be ten percent of the value of outstanding debenture, मतलब जो पच्चीस परसेंट की DRR की रिक्वायरमेंट थी now it has been shifted to ten percent. ठीक है, तो अब यहां पर कंफ्यूज आपको ये नहीं होना कि सर DRR पच्चीस बनेगा या दस बनेगा। मैंने आपको एमसीए की वेबसाइट से जो बेयर एक्ट है वहीं से ही पढ़वा दिया है, दस परसेंट अब आपका रिक्वायरमेंट है, इंस्टीट्यूट ने भी नोटिफाई कर दिया है इसको दस परसेंट, तो आपको दस परसेंट ही अब करके चलना है, लेटेस्ट अमेंडमेंट है। ठीक है जी, अब मैं आपको इसकी डिटेल लिखवाता हूँ। ये मैंने आपको थोड़ा प्रैक्टिकल वेबसाइट पे दिखाया क्योंकि कई बच्चे ना कंफ्यूज होता है, सर पच्चीस परसेंट पढ़ा हमने तो बुक में, आप दस परसेंट बोल रहे हो। मैंने आपको जो लॉ कहता है, जो अमेंडेड लॉ कहता है वो दिखा दिया, अब कोई कंफ्यूजन आपकी आनी नहीं चाहिए। अगर अभी भी आप पच्चीस परसेंट बोलोगे तो सर वो लैक ऑफ नॉलेज है आप लोगों की। आइए जी लिखो जी, फर्स्ट पॉइंट वो कहता है <clears throat> when a company issues debentures, when a company issues debentures, it should create, it should create DRR, it should create DRR out of its profits oblique free reserves, oblique free reserves until until such debentures are redeemed. मतलब <clears throat> जब तक डिबेंचर रिडीम नहीं हो जाते कंपनी को DRR में पैसा रखना पड़ेगा। जैसे ही कंपनी इशू कर देती है डिबेंचर तो हर साल कंपनी को DRR में पैसा रखना ही पड़ेगा। कितना रखना पड़ेगा वो अभी हम अगले पॉइंट पे डिस्कस करेंगे। पहले तो समझ लो, जैसे ही कंपनी इशू कर देती है डिबेंचर तो company have to create debenture redemption reserve, DRR create करना पड़ेगा on the value of its outstanding debenture, जब तक कि डिबेंचर्स रिडीम ना हो जाए। जब तक क्या होना हो जाए सर, डिबेंचर रिडीम ना हो जाए। अब देखिए कितना है, लिखो लिमिट्स। सर ये थ्योरेटिकल भी इंपॉर्टेंट है और आपके कंपनी लॉ में भी बहुत काम आएगा ये। Limits with respect to, with respect of adequacy of DRR are as follows. क्या क्या लिमिट्स है देखो जी, नेचर ऑफ कंपनी पे डिपेंड करता है लिमिट क्या है। अगर तो मान लो कंपनी है जी all India, all India financial institutions regulated by RBI and banking company, banking company, all India financial institution को आप शॉर्ट में बोल सकते हो और A I F I, A I F I. अगर all India financial institution regulated by RBI है या फिर कोई बैंकिंग कंपनी है तो उनको नो DRR, कोई DRR उनको बनाने की जरूरत नहीं है। ये लिमिट लर्न कर लेना अच्छे से। अगर कंपनी है ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन मतलब ए I F I है रेगुलेटेड बाय आरबीआई, या फिर कोई बैंकिंग कंपनी है मतलब कोई भी बैंक लो, एचडीएफसी लिमिटेड हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा लिमिटेड हो गया, एसबीआई लिमिटेड हो गया, कोई भी बैंकिंग कंपनी है तो उनको DRR बनाने की जरूरत नहीं है। सेकंड, अगर कोई अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, अगर कोई अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है मतलब वो all India, all India financial institution नहीं है लेकिन कोई अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, होते हैं सर कई सारे छोटे मोटे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी होते हैं, तो उनको भी नो DRR, कोई DRR उनको भी नहीं बनाना। सी पॉइंट, अगर कोई <clears throat> लिस्टेड, अगर कोई लिस्टेड एनबीएफसी है या फिर लिस्टेड हाउसिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशंस, Housing finance corporation समझते हो सर? एनबीएफसी समझते होंगे नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन, जिनका काम होता है लोन्स वगैरह देना। हाउसिंग फाइनेंस क्या होता है? हाउसिंग फाइनेंस का काम होता है हाउसिंग लोन देना। जैसे कई सारे एग्जांपल है, जैसे पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस लिमिटेड, ये क्या है? हाउसिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन है। LIC India housing finance limited, तो ये सब क्या है? ये सब हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है। अगर ये लिस्टेड है, अगर एनबीएफसी लिस्टेड है, लिस्टेड क्या होती है? लिस्टेड वो कंपनीज होती है जिनका स्टॉक, जिनका शेयर स्टॉक मार्केट पर डील करता है, जो जिनका शेयर स्टॉक मार्केट पर बिकता है, ट्रेड होता है किसी भी स्टॉक एक्सचेंज पे, किसी भी रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज पे। इंडिया में दो ही रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज है, एनएससी और बीएसई। तो अगर किसी भी कंपनी का शेयर, किसी भी कंपनी की सिक्योरिटी एनएससी या बीएसई में किसी भी स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड है तो वो लिस्टेड कंपनी कहलाती है। तो अगर कोई लिस्टेड एनबीएफसी है या लिस्टेड हाउसिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन है तो उनको कितना DRR बनाना है? उनको बनाना है सर नो DRR, कोई DRR नहीं बनाना सर, तीनों ही केस में नो DRR. हाँ जी सर, नो DRR. डी, अगर मान लो कोई अदर लिस्टेड कंपनी है, मतलब लिस्टेड कंपनी तो है लेकिन वो एनबीएफसी नहीं है, ना ही वो एचएफसी है, कोई और लिस्टेड कंपनी है जैसे रिलायंस, जैसे टाटा, तो ये सब क्या है? लिस्टेड कंपनीज है, ना तो वो एनबीएफसी है ना एचएफसी है, और नॉर्मल कंपनीज है लेकिन वो लिस्टेड है, तो उनको कितना DRR बनाना है? उनको भी नो DRR सर, उनको भी DRR नहीं बनाना, बिल्कुल DRR बनाने की जरूरत नहीं है। अमेंडमेंट्स है ये लेटेस्ट। अगर कोई अनलिस्टेड एनबीएफसी है या अनलिस्टेड एचएफसीज है तो उनको नो DRR. सर ये अनलिस्टेड एनबीएफसी, अनलिस्टेड एचएफसी क्या होती है? बहुत सारी होती है सर, बहुत सारी ऐसी एनबीएफसी होती है जो कि अनलिस्टेड होती हैं। जैसे कि लोकल आप देख लेना, कहीं सारी, कहीं से भी अगर आप जैसे मोबाइल खरीदने जाते हो या कोई मोटर व्हीकल खरीदने जाते हो, आप जाना किसी शॉप पे और आप उनसे बोलना कि भैया मुझे फाइनेंस कराना है, तो सारे डीलर्स ने खुद की एनबीएफसी बना रखी होती है, सारे डीलर्स ने खुद की एनबीएफसी बना रखी है या उनसे एसोसिएटेड होती है, लेकिन वो सारी अनलिस्टेड एनबीएफसी है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोल दूं Goyal motor finance corporation, Jain motor finance corporation, Jain housing finance corporation, मतलब दुनिया भर की एनबीएफसी चल रही है, लेकिन हर कोई लिस्टेड थोड़ी ना है, तो अनलिस्टेड भी एनबीएफसी है। तो अगर कोई अनलिस्टेड एनबीएफसी है, अनलिस्टेड हाउसिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन है, उनके केस में भी नो DRR, कोई DRR उनको भी नहीं बनाना। नेक्स्ट पॉइंट, अगर कोई अदर, ध्यान रखना आप क्या, अगर कोई अदर अनलिस्टेड कंपनी है, अगर कोई अदर अनलिस्टेड कंपनी है, मतलब कोई ऐसी कंपनी है जो कि लिस्टेड नहीं है, अनलिस्टेड कंपनी है, उनको कितना DRR बनाना है? उनको DRR बनाना है कितना? DRR shall be 10% of the value of 10% of the value of outstanding debentures। मतलब हर साल, हर साल कंपनी के DRR में 10% पैसा होना चाहिए। 10% किसका? Value of the outstanding debenture. मतलब जितने 31 मार्च को आउटस्टैंडिंग डिबेंचर्स है, या कह सकते हो जितने 1 अप्रैल को आउटस्टैंडिंग डिबेंचर्स है, उसका 10% DRR में हमेशा कंपनी के रखा होना चाहिए पैसा in case of unlisted companies, in case of unlisted company, other unlisted company, other unlisted मतलब अनलिस्टेड वो कंपनी जो कि एनबीएफसी नहीं है और एचएफसी नहीं है। क्लियर हुआ ये पिक्चर? बताओ जी, ये पिक्चर क्लियर होती है? हाँ जी, तो ये आपका फर्स्ट पॉइंट हुआ, ये आपका सेकंड पॉइंट हुआ। अब लिखो थर्ड पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, very important topic. Third point, third point में आप लिखेंगे, देखो, all listed NBFCs, comma, all listed HFCs, all other, all other listed companies, all other listed companies except, except क्या क्या कवर नहीं है इसमें, except AIFIs, All India Financial Institution regulated by RBI, banking companies and other FIs and other financial institutions and other FIs. वो कह रहे हैं all listed NBFCs, all listed HFCs, all other listed companies except AIFIs, banking company and other FIs and, and all unlisted and on unlisted companies which are not NBFCs and HFCs. वो कह रहे हैं सारी अनलिस्टेड कंपनी जो कि एनबीएफसीज और एचएफसीज नहीं है, सारी unlisted company which are not NBFCs and HFCs shall, shall ध्यान देना, shall on और बिफोर, ऑन और before thirtieth April, thirtieth April each year required to invest, required to invest 15%, required to invest 15% of amount of debenture, 15% of amount of debenture maturing, maturing during the, during the year ending 31st March next year in debenture redemption reserve investment account, investment account, DRR account। ठीक है जी। अब ये पॉइंट क्या कहता है, ध्यान से समझना, एक बार इसको दोबारा रीड करो। यहां तो उसने कंपनी मेंशन कर दी, कौन कौन सी कंपनी है, वो कहता है all listed NBFCs, all listed SFCs, all other listed companies except, except कौन, except AIFIs, banking companies and other FIs and all unlisted companies which are not NBFCs and HFCs shall on or before 30th April each year required to invest 15% of the amount of debenture maturing during the year 31 March, during the year ending 31 March next year in debenture redemption reserve investment account. ये सिंपल सा पॉइंट है कि सर DRI कितना बनेगा। DRR तो हमने देख लिया कितना बनेगा, हर साल बनेगा, जब तक डिबेंचर रिडीम नहीं हो जाती तब तक बनता रहेगा। DRI कितना बनेगा, वो कह रहा है DRI के लिए सिंपल चीज क्या है, वो कहता है जिस साल, जिस साल आपके डिबेंचर रिडीम होने हैं, मतलब जिस साल की 31 मार्च को आपके डिबेंचर रिडीम होने हैं, उस साल की 30 अप्रैल तक, उस साल की 30 अप्रैल तक आपको 15%, आपको 15% of the amount of debenture maturing during the year DRI बना के चलना है। एक एग्जांपल से समझाता हूं। मान लो ये हमारा एक फाइनेंशियल ईयर है, ये स्टार्ट होता है 1 अप्रैल 19 को और ये एंड होता है 31 मार्च 20 को। यहां पर आपके 10 लाख रुपए के आउटस्टैंडिंग डिबेंचर है। अब मुझे बताओ 10 लाख के आउटस्टैंडिंग डिबेंचर है, आपके DRR में कितना पैसा होना चाहिए?
बताओ आपके DRR में कितना पैसा होना चाहिए? सर 10% हमेशा होना चाहिए। मैं मान के चल रहा हूं ये एक अनलिस्टेड कंपनी है, ये एक अनलिस्टेड कंपनी है एनबीएफसी और एचएफसी के छोड़कर, ठीक है। तो कितना पैसा होना चाहिए? 1 लाख रुपए DRR में होना चाहिए। मान लो DRR में पैसा है 1 लाख रुपए। अब वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है DRI कितना बनेगा? वो कह रहा है 31 मार्च को, 31 मार्च को जितने डिबेंचर रिडीम होने हैं, मान लो 31 मार्च को इस 10 लाख में से 5 लाख के डिबेंचर रिडीम होने हैं, इस 10 लाख में से 5 लाख के डिबेंचर रिडीम होने हैं, आर ड्यू फॉर Redemption. वो कह रहा है अगर 31 मार्च को 5 लाख के डिबेंचर रिडीम होने हैं तो आपको थर्टीएथ अप्रैल तक, तो आपको थर्टीएथ अप्रैल तक कितना DRI बनाना पड़ेगा? आपको DRI बनाना पड़ेगा 15%। 15% किसका? 15% इस 5 लाख रुपए का। तो 5 लाख का 15% कितना हुआ? 75,000 रुपीज आपको क्या करने पड़ेंगे? DRI में डालने पड़ेंगे। DRI कुछ नहीं होता, आपको कुछ स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज में, वो सिक्योरिटी आपको लर्न करने की जरूरत नहीं है। कुछ कंपनी रूल, उसी रूल्स में 18(7 में सिक्योरिटी स्पेसिफाइड है, इन्हीं सिक्योरिटीज में आपको पैसा क्या करना पड़ेगा? इन्वेस्ट करके चलना पड़ेगा। ये सर क्यों किया इन्वेस्ट? ये इन्वेस्ट इसलिए किया ताकि कंपनी का पैसा ब्लॉक ना हो जाए, कंपनी का पैसा फंस ना जाए। तो कंपनी लॉ कहता है कि पहले से ही काम करो, आप एटलीस्ट 15% पैसा तो कहीं पर डिपॉजिट करा दो, 15% पैसा तो कहीं पर क्या करो जी, डिपॉजिट करा दो, सो that Redemption के टाइम पे आप उस इन्वेस्टमेंट को बेचकर पैसा रियलाइज करो। I hope it is clear to you, ये समझ में आता है? तो अब ये तो ना बेयर एक्ट की लैंग्वेज मैंने आपको लिखवाई है, इसको एक बार रीड करोगे तो समझ में आ जाएगा। यहां से पढ़ो, वो कहता है मान लो कंपनीज जो भी हैं shall on और बिफोर थर्टीएथ अप्रैल ईच ईयर, यानी कि हर साल थर्टीएथ अप्रैल को, कौन सा साल? जिस साल में डिबेंचर रिडीम होने हैं, required to invest 15% of the amount of debenture maturing during the year ending 31 March next year. ये नेक्स्ट ईयर आ गया ना, तो 31 मार्च को जितने भी डिबेंचर रिडीम होने हैं उसका 15%। सर ये 15% DRR का है? नहीं सर, कंफ्यूज मत होना, कुछ बच्चे गलती यहां पर करते हैं कि ये जो DRI होता है वो DRR का 15% है। नहीं सर, DRR का 15% नहीं है, जितने डिबेंचर आपके रिडीम होने हैं उसका 15% है। और सर DRR किसका है? DRR है आपका आउटस्टैंडिंग डिबेंचर्स का 15%, सॉरी आउटस्टैंडिंग डिबेंचर का 10%। तो ये आपको याद रखनी पड़ेगी चीज। क्लियर है बच्चों? क्लियर? तो ये हमारे सेक्शन 71 प्लस रूल 18(7 के provisions थे जो आपके लिए अप्लाई होने हैं, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है बेसिकली। 71 तो वैसे बहुत बड़ा है, तो 71 में पूरा डिबेंचर्स का नहीं देख रहे हम, सिर्फ जो Redemption के लिए अप्लाई होने हैं वो चीजें मैंने आपको बता दी यहां पर। क्लियर है जी? चलो अब हम देखते हैं इसकी accounting एंट्रीज, क्योंकि आपके एग्जाम में तो सर accounting एंट्रीज पूछेगा वो, तो accounting इंप्लीकेशंस क्या है, what will be the accounting entries. तो पॉइंट नंबर फोर्थ लिखिए, following will be the accounting entries. हाँ जी, क्या एंट्रीज बनेंगी? सबसे पहला केस, सबसे पहली entry for creation of DRR. DRR बनाने के लिए बताइए जी सर, DRR बनाना है कब बनाना होता है? सर हर साल आपको देखना पड़ेगा आउटस्टैंडिंग डिबेंचर कितना है, उसका 10% DRR में पैसा होना चाहिए। अगर कम पड़ रहा है तो आपको DRR बनाना पड़ेगा। एंट्री will be DRR बनाने की पीएनएल अकाउंट, पीएनएल अकाउंट से पैसा लोगे आप, PNL account debit to DRR, PNL account debit to DRR. Next entry for investing the amount, investing मतलब DRI बनाना, इन्वेस्टिंग द अमाउंट, अमाउंट को इन्वेस्ट करना है। अच्छा कितना DRI बनाना है? DRI बनाना है कि 31 मार्च को जितने debenture are due for redemption उसका 15%। क्या एंट्री डालोगे आप? डालोगे DRI अकाउंट। एक इन्वेस्टमेंट आ गई जिसको नाम देंगे हम DRI. अब वो DRI किसमें होना चाहिए, इन्वेस्टमेंट किसमें होनी चाहिए, वो आप रूल 18(7 में देख लेना, वो आपके मतलब की बात नहीं है, आपको लर्न नहीं करनी। DRI अकाउंट टू बैंक। सब प्रैक्टिकली जब हम काम करेंगे तो हमें पता होना चाहिए, तो प्रैक्टिकल काम करोगे तो सब बेयर एक्ट साथ में पड़े होते हैं, तो बेयर एक्ट से आप रेफर कर सकते हो। मेरे पास अभी यहाँ पर बेयर एक्ट नहीं पड़ा, नहीं तो मैं आपको जरूर दिखाता। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो जी, आई होप आपको विजिबल होगा। तो जब हम प्रैक्टिकली काम करते हैं, जब हम प्रैक्टिकली काम करते हैं तो हम इस टाइप की बुक्स रेफर करते हैं, तो ये आपको विजिबल होगी। ये है इंड एएस की किताब। वैसे तो ये स्टूडेंट्स गाइड ही है, क्योंकि मैं टीचिंग प्रोफेशन से रिलेटेड हूँ, तो इस सीए फाइनल को जब मैं पढ़ाता हूँ तो मैं ये स्टूडेंट गाइड को रेफर करके चलता हूँ, इंड एएस वगैरह को, आईएफएस वायरस वगैरह को रेफर करके चलता हूँ। प्लस जब हम प्रैक्टिकली काम करते हैं तब भी हमें इन चीजों की जरूरत पड़ सकती, पड़ जाती है। और अगर कोई किताब है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। हाँ ये आपको दिखा देता हूँ, देखो मेरे पास एक ये भी रखा होता है ऑफिस में, डायरेक्ट टैक्स। इनकम टैक्स का हम काम करते हैं सर, क्लाइंट्स आते हैं तो हम इनकम टैक्स का काम करते हैं, तो मेरे पास एक डायरेक्ट टैक्स का रेडी रेकनर है। रेडी रेकनर मतलब होता है कि provisions को सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में, बेयर एक्ट नहीं है मेरे पास, रेडी रेकनर है, तो हम रेडी रेकनर से समझ आते हैं। तो ये डायरेक्ट टैक्स का रेडी रेकनर भी हम रेफर करते हैं कई बार, ठीक है। तो जब आप प्रैक्टिकली काम करोगे तो कई सारी हमारे पास किताबें होती हैं अवेलेबल हमारे ऑफिस में। तो आजकल तो वैसे ई बुक का जमाना है, तो हम फिजिकल बुक्स कम रखते हैं, तो ई बुक वगैरह ज्यादा रखते हैं, तो ई बुक्स भी हमारे पास होती है। खैर, तो ये एंट्री कौन सी आ गई? ये एंट्री आपकी DRI की आ गई। नेक्स्ट एंट्री, नेक्स्ट एंट्री क्या बनेगी बताओ सर? अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे, अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो इन्वेस्टमेंट पे आपको इनकम भी मिलेगी, इन्वेस्टमेंट करोगे तो इन्वेस्टमेंट में इनकम भी मिलेगी। तो मान लो अगर आपको इंटरेस्ट वगैरह रिसीप्ट हो जाता है DRI के ऊपर, for receipt of interest on DRI, for receipt of interest on DRI क्या एंट्री बनेगी? DRI पे इंटरेस्ट मिलेगा तो entry will be bank account debit to interest on DRI account. ठीक है जी, इंटरेस्ट मिल गया आपको, इंटरेस्ट ऑन DRI अकाउंट। और नेक्स्ट एंट्री, इंटरेस्ट को आप ट्रांसफर करोगे, इंटरेस्ट आपके लिए इनकम होगी, for transfer of, for transfer of interest on DRI to PNL account, profit and loss account में डालोगे, बताओ क्या एंट्री बनेगी? इंटरेस्ट ऑन DRI को पीएनएल अकाउंट में डालने की entry, that will be interest on DRI account debit to PNL account. Next entry, अब बताइए अब क्या होगा? ये सारी चीजें तो होगी, अब आएगा sir at the time of redemption, जब Redemption का टाइम आएगा, at the time of Redemption, तो क्या होगा? At the time of Redemption बताओ जी, सबसे पहले Redemption के टाइम पे जो हमने DRI बना रखा था उसको बेचेंगे, पैसा आएगा वहां से, that is bank account debit to DRI account. Sir इस पर प्रॉफिट और लॉस भी हो सकता है, प्रॉफिट और लॉस भी हो सकता है, लेकिन आपके कोर्स में वो सारी एंट्री पूछता है पार पे बेचने की, ठीक है। तो प्रॉफिट और लॉस को मैं इतना कंसिडर करके चल नहीं रहा, वैसे हो सकता है, होगा तो पीएनएल अकाउंट में डाल दोगे, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बैंक अकाउंट टू DRI. उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आपके डिबेंचर्स ड्यू हो जाएंगे Redemption के लिए। अभी वैसे मैं उस वाली चीज पे आया नहीं हूं क्योंकि मैं अभी DRR DRI से शुरू कर दिया था मैंने, फिर भी एंट्री में कोई अलग चीज नहीं है। तो एंट्री बनेगी when debentures are due for Redemption, तो एंट्री will be, अच्छा नरेशन लिखता चलाता हूं, बीइंग इन्वेस्टमेंट्स, इन्वेस्टमेंट्स सोल्ड, ठीक है जी। इसके बाद क्या एंट्री बनेगी यहां लिख देता हूं। अब percentage debentures, percentage debentures account debit to debenture holders account. Sir premium वगैरह भी हो सकता है। देखो जी, अगर प्रीमियम होगा तो यहाँ पर प्रीमियम आपको डेबिट करना पड़ेगा। अगर आपको इश्यू के टाइम पे याद हो तो हमने प्रीमियम के नाम का रिजर्व बना रखा था, प्रोविजन बना रखा था, अब वो प्रोविजन रिजर्व हो जाएगा। प्रोविजन क्या हो जाएगा आपका, रिवर्स हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो percentage debenture to debenture holder being debentures, ये क्या हो गया हमारे डिबेंचर्स ड्यू फॉर Redemption. अगर आप इसको Redemption ऑफ प्रेफरेंस शेयर से रिलेट कर, रिलेट कर पाओ तो आपको समझ में आ जाएगी entry, being debentures due for Redemption. Okay जी, उसके बाद, उसके बाद आप पेमेंट करोगे, that is debenture holders, debenture holders account debit to bank, debenture holders को पेमेंट करोगे, दैट इज लिखोगे आप बीइंग अमाउंट पेड। ठीक है जी, और नेक्स्ट एंट्री बनेगी आपकी last entry after redemption of debentures, <clears throat> after redemption of debentures DRR should be transfer to general reserve. DRR किसमें डालोगे सर? जनरल रिजर्व में। देखो सर, जिस पर्पस के लिए DRR बनाया था, जिस पर्पस के लिए DRR बनाया था तो वो पर्पस तो खत्म हो गया, तो DRR को हमें खत्म करना पड़ेगा, तो DRR को हम किसमें डाल देंगे? जनरल रिजर्व में डाल देंगे। Entry will be DRR account debit to general reserve. मान लो अगर पार्ट में Redemption होती है, मान लो अगर पार्ट में Redemption होती है तो सर उतने ही पार्ट का DRR जनरल रिजर्व में चला जाएगा। जैसे अगर ऊपर वाला एग्जांपल मैं आपको वर्बली बता देता हूं, याद होगा आपको, 10 लाख के डिबेंचर्स थे, 10 लाख के डिबेंचर्स थे तो हमने DRR कितना बना रखा था? 10 लाख का 10% यानी कि 1 लाख रुपए। 5 लाख के रिडीम हो गए, 5 लाख के रिडीम हो गए तो सर प्रोपोर्शनेटली यानी कि आधा, 1 लाख का आधा DRR किसमें चला जाएगा? जनरल रिजर्व में चला जाएगा। कितना चला जाएगा? 50,000 का DRR जनरल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाएगा। Is this clear to you? बताइए सर, ये क्लियर हुआ आपको? हाँ जी, आई होप ये आपका क्लियर हुआ होगा। चलो अब मैं आपको इसका एक एग्जांपल कराता हूं और हमारा DRR और DRI से रिलेटेड टॉपिक खत्म हो गया, फिर हम अपने नॉर्मल Redemption पर आ जाएंगे। लिखो एग्जांपल, लिखो a company had issued 10,000 8% debentures of rupees 100 each outstanding on 1/4/2019। ठीक है जी, 1/4/2019 को इतने डिबेंचर आउटस्टैंडिंग है। ओके, ऑन 31 मार्च 2020, ऑन 31 मार्च 2020, 5000 debentures are redeemed, 5000 debentures are redeemed at a premium of, at a premium of 10%. Pass journal entries for redemption of debentures. Sir question में कुछ है? क्वेश्चन में इतना कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, करेंगे। देखो सॉल्यूशन, सिर्फ उसने redemption of debentures की एंट्री मांगे तो मैं Redemption की एंट्री करूंगा। सबसे पहली चीज आपको क्या चेक करनी है सर, कसम खा लो, कसम खा लो, सबसे पहली चीज हम चेक करेंगे DRR क्या है या नहीं। DRR का बैलेंस चेक करना पड़ेगा, क्या DRR है या नहीं, क्योंकि DRR होना मस्ट है। क्या DRR है या नहीं। 1419 को DRR में कितना बैलेंस होना चाहिए बताइए सर। आउटस्टैंडिंग डिबेंचर कितने हैं, दस हजार इंटू हंड्रेड, आउटस्टैंडिंग डिबेंचर है 10 लाख, इसका 10% है कि 1 लाख रुपए का DRR होना चाहिए। अब बात आती है सर ये तो बता ही नहीं रखा क्वेश्चन में DRR है या नहीं, तो हम क्या माने? अगर ऐसा साइलेंट है, वैसे तो ऐसा होगा नहीं, कुछ ना कुछ वो दे देगा, मेंशन कर देगा। मैं इस क्वेश्चन में मानता हूं कि DRR में बैलेंस नहीं है, तो हम DRR बना लेते हैं। तो पहली एंट्री हम क्या करेंगे सर, 1419 को सबसे पहला काम हमारा होगा DRR बनाने का, that is PNL account debit to DRR. DRR बना लिया, कितने का, 1 लाख रुपए का। कैसे 1 लाख रुपए, 10 लाख का 10%, मतलब जो आउटस्टैंडिंग डिबेंचर है 10 लाख का 10%। ठीक है सर। अब उसके बाद, अब उसके बाद ये देखो सर, क्या 31 मार्च को डिबेंचर्स रिडीम होने हैं? क्या 31 मार्च को डिबेंचर रिडीम होने हैं? बिल्कुल, 5000 डिबेंचर रिडीम होने हैं। तो इनका अमाउंट बताओ, 5000 इंटू हंड्रेड, यानी कि 5 लाख रुपए के डिबेंचर रिडीम होने हैं। तो DRI कितना बनेगा, जितने डिबेंचर रिडीम होने हैं उसका 15%, यानी कि 5 लाख का 15%, 75,000 का DRI होना चाहिए था। और ये कब तक इन्वेस्ट हो जाना चाहिए, 30 अप्रैल तक इन्वेस्ट हो जाना चाहिए। तो मैं मान के चलता हूं 30 अप्रैल को एंट्री डाल रहा हूं मैं, क्या मैं एंट्री डाल रहा हूं कि DRI account debit to bank, कितना, 5 लाख का 15%, दैट इज 75,000। ये मैंने DRI बना दिया। ओके, अब क्या होगा, अब सीधा Redemption, 31 मार्च को एंट्रीज होंगी हमारे पास Redemption की। बताओ जी, सबसे पहले कंपनी क्या करेगी, DRI बेचेगी, that is bank account debit. अब प्रॉफिट पे है या लॉस पे है, मैं मानूंगा पार पे ही है, मैं मानूंगा पार पे सेल है, क्योंकि आपके एग्जाम में पार वाले ही हैं, प्रॉफिट लॉस के सिचुएशन एक्सक्लूडेड है सिलेबस से। तो बैंक टू DRI हो गया 75,000।
उसके बाद हाँ जी, इसके बाद क्या होगा, कोई इंटरेस्ट वगैरह देने का तो छोड़ देते हैं। आप डिबेंचर्स को ड्यू करते हैं for redemption, that is 8% debentures, 8% debentures account debit. कितने, 5 लाख के डिबेंचर्स रिडीम हो रहे हैं, 5 लाख। प्रीमियम पर रिडीम हो रहा है 10% का, तो premium on redemption of debenture 10% का प्रीमियम, 5 लाख का 10%, दैट इज 50,000 का premium to debenture holders account 5,50,000। Okay, then debenture holders account debit to bank, payment कर दी 550। और लास्ट इज योर DRR को जनरल रिजर्व में लेके जाना है। कितना DRR जनरल रिजर्व में डालूं? देखो 1 लाख में से कितना DRR खत्म हो गया, 50% डिबेंचर रिडीम हो गए तो 50% ही DRR खत्म हो गया, यानी कि 50,000 का DRR हम किसमें डाल देंगे, जनरल रिजर्व में डाल देंगे। DRR account debit to general reserve. Sir इसको वेरीफाई करके दिखाओ ना, दिखाते हैं जी। 50,000 कैसे वेरीफाई? देखो DRR कितना बनाया था हमने, 1 लाख बनाया था, 50,000 खत्म हो गया तो यानी कि 50,000 DRR बचा है। अगेन DRR की कंडीशन चेक करो, फर्स्ट अप्रैल 20 को हमारे पास आउटस्टैंडिंग डिबेंचर कितने हैं, देखो अब 10,000 नहीं है, अब 5,000 रह गए, यानी कि 5,000 इंटू 100, 5 लाख के, और 5 लाख का 10% DRR होना चाहिए, तो 50,000 DRR है हमारे पास। आंसर इज 50,000 का DRR हमारे पास अवेलेबल है। बताइए जी, क्या ये क्लियर हुआ सिचुएशन? हाँ जी ठीक है जी। तो ये हमारा था topic about requirements of DRR and DRI। एक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बिना हमारा चैप्टर आगे नहीं बढ़ सकता। सबसे पहले ये वाली चीज आपको क्लियर करनी थी, ठीक है जी। अब हम आएँगे कि हमारे Redemption करने के क्या-क्या मेथड्स है, किस तरीके से हम अपने डिबेंचर्स की Redemption को कर सकते हैं। क्लियर है जी? चलिए फिर नेक्स्ट लिखिए, नेक्स्ट मेन पॉइंट।